नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि क्या ये दुनिया, क्या ये पृथ्वी जो है, क्या एक दिन नष्ट होगी या फिर क्या ये जल्दी ही एकदम नष्ट होने वाली है। क्योंकि ये जो थ्योरी है ये मतलब कुछ लोगों को लगेगा कि ये हाल ही में सारी बातें बोली जा रही है, लेकिन ये सच बोलूँ तो 100-200 साल पहले से यही मतलब बातें बोली जा रही थी कि कहीं ना कहीं मतलब एक तारीख दी जाती है कि 15-20 साल के बाद दुनिया नष्ट होगी, इतने सालों के बाद दुनिया नष्ट होगी। और जहाँ तक मुझे याद है, मैं जब स्कूल में था तब 2012 ये जो डेट है वो उस वक्त बहुत ज़्यादा मतलब उसके बारे में कहा जा रहा था कि 2012 को ये दुनिया नष्ट हो जाएगी। और वो डेट भी दी जा रही थी कि 21/12/2012 ऐसे कुछ डेट दी जा रही थी कि उस दिन ये दुनिया नष्ट हो जाएगी। उस वक्त तो कुछ भी हुआ नहीं। और उस वक्त मुझे याद भी है कि आपको भी पता होगा कि 2012 नाम की एक बहुत बड़ी फिल्म भी आई थी और बहुत ही अच्छी मतलब बहुत चली भी थी वो उस वक्त, थोड़े से पहले आई थी 2012 के वो। तो इस तरीके से मतलब बहुत बार ये मतलब बात कही जाती है कि दुनिया नष्ट हो जाएगी, सब मर मर जाएंगे और इस तरीके से मतलब नई दुनिया का निर्माण होगा वगैरह। तो इस तरीके से ये जो बात है कहाँ तक सच है इसके बारे में आज हम जानने वाले हैं। सबसे पहले ये जो थ्योरी है दोस्तों, दो तीन चीज़ों से निकल आती है। सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि कोई प्राकृतिक आपदा आएगी और ये दुनिया नष्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से मतलब बाद में हिमालय का जो बर्फ़ है वो पिघल रहा है, बाद में ग्लोबल वार्मिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है और भी मतलब ओजोन का जो थर है वो कम कम हो रहा है। इन सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं कहा जाता है कि इस वजह से कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये मतलब दुनिया पूरी तरीके से नष्ट हो जाए, बड़ी बड़ी सुनामी आ जाएगी और पूरा मतलब दुनिया नष्ट कर देगी। तो इस तरीके से बातें कही गई। तो ये पहली बात है दोस्तों कि एक नैसर्गिक आपत्ति की वजह से दुनिया नष्ट हो जाएगी। और दूसरा कुछ कारण इस तरीके से कहा जाता है कि दुनिया में अभी शस्त्रों की जो वेपन्स है उसकी जो भागदौड़ है बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है। कुछ ऐसे देश जिनके पास मतलब अच्छी इकोनॉमी जिनकी नहीं है, जिनके पास खाने पीने के मतलब साधन नहीं है अपने लोगों को देने के लिए, लेकिन ऐसे भी देश, अगर हम नॉर्थ कोरिया की बात करें तो ऐसे भी देश सिर्फ और सिर्फ कहीं ना कहीं वेपन पर अपना मतलब बजट खर्च करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब क्या है कि जो इम्पोर्टेंट नहीं है उस पर कहीं ना कहीं वेपन पे खर्चा करना, लेकिन जो ज़रूरत है लोगों की उनको कुछ भी ना देना, उनको भूखा रखना, वो ऐसे मर रहे हैं तो उन पर मतलब ध्यान ही ना देना, तो ऐसी भी चीज़ें आजकल देख रहे हैं। तो दूसरी थ्योरी कहीं ना कहीं ये कहती है कि जो बड़े बड़े देश हो, अमेरिका, यूए, बाद में रशिया हो, या फिर ऐसे मतलब कुछ बड़े बड़े देश जिनके पास बहुत ही ज़्यादा मतलब न्यूक्लियर हथियार है, अणु बम वगैरह है, तो उसके वजह से ये दुनिया नष्ट हो जाएगी। मतलब किसी दो बड़े देशों में अगर युद्ध हुआ तो एकदम आखिरी वक्त में अगर किसी देश को लगा कि मैं हार रहा हूँ तो ऐसे समय में वो कहीं ना कहीं एटम बम का भी इस्तेमाल कर सकता है, तो इस वजह से भी दुनिया नष्ट हो जाएगी। तो ये दूसरी बात कही जाती है। पहले ये कि नैसर्गिक आपत्ति की वजह से कहीं ना कहीं दुनिया नष्ट हो सकती है और दूसरा कहीं ना कहीं एटम बम वगैरह इन सारी चीज़ों की वजह से दुनिया नष्ट हो सकती है। तो ये दूसरी थ्योरी निकल के आती है। तो इस तरीके से ज़्यादातर जो लोग हैं दोस्तों इस पर विश्वास भी करते हैं कि दुनिया कभी ना कभी नष्ट होगी।
और कुछ ऐसे भी कहने वाले लोग हैं जिनको थोड़ा सा ज़्यादा नॉलेज है इन सारी चीज़ों का, वो ये कहते हैं कि हमारा जो सूर्य है वो एक दिन नष्ट हो जाएगा और पृथ्वी भी एक दिन नष्ट हो जाएगी, क्योंकि एक हर एक चीज़ की एक वैलिडिटी होती है, उसके बाद वो नष्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से भी पृथ्वी एक दिन मतलब उसका जो काम है वो बंद हो जाएगा और इस तरीके से भी दुनिया नष्ट हो जाएगी। तो ये कुछ बातें ऐसे निकल कर आती है कि कोई कहता है नैसर्गिक आपत्ति हो जाएगी, बाद में कोई कहेगा अणुबम की वगैरह ताकतों की वजह से मतलब इंसान खुद के ही मतलब हाथों से खुद का विनाश कर देगा इंसानियत का। और तीसरी थ्योरी निकल के आती है कि कहीं ना कहीं एक बार सूरज मतलब नष्ट हो जाएगा, सूरज का जो ऊर्जा है वो ख़त्म हो जाएगी, बाद में पृथ्वी की भी ऊर्जा ख़त्म हो जाएगी, बाद में जो वनस्पतियाँ है वो अपना खाना नहीं बना सकेंगी और धीरे धीरे अपने आप जो जीवन है वो कहीं ना कहीं संपुष्ट हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा इन सारी चीज़ों से। जैसे अगर हम देखें तो डायनासोर्स इस दुनिया से जैसे नष्ट हो गए, वैसे एक दिन पृथ्वी से हो सकता है कि इंसान भी नष्ट हो जाए। तो ये लोगों की अलग अलग मतलब कल्पना है, अलग अलग थ्योरी है, अलग अलग विचार है, इसके पीछे आखिर कितनी सच्चाई है इसके बारे में हम डिटेल में जानकारी लेंगे दोस्तों। जितना मुझे पता है मैं आपको कहता हूँ। तो ये पूरी तरीके से सच है दोस्तों कि नैसर्गिक जो आपत्ति है, एक एक मैं विषय इस पर क्लियर करेंगे। नैसर्गिक जो आपत्ति है वो थोड़ी सी अभी बढ़ रही है, लेकिन ये अभी बढ़ रही है ऐसा बात नहीं है। पहले भी पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा नैसर्गिक आपत्तियाँ आई है। जापान में कितने बार सुनामी आती रहती है, कितने बार वहाँ पर भूकंप आता रहता है। तो कहीं ना कहीं ये सारी जो चीज़ें हैं पहले से मतलब वैसे ही हो रही है, अभी वो हो रही है एकदम नया नया, ऐसा कुछ नहीं है। पहले बहुत जगह पर अगर भुज की हम बात करें, नेपाल की बात करें, कितने बड़े बड़े यहाँ पर भूकंप आ गए, बहुत सारे लोगों की उसमें जान चली गई थी। लेकिन ऐसा हमेशा ही बहुत बड़ा कुछ हो जाएगा और पृथ्वी नष्ट हो जाएगी, ये हम दावे के साथ नहीं कह सकते। मैं सच बोलूँ तो अगर हम नैसर्गिक आपत्ति की बात करें तो हो सकता है कि बहुत सारे मतलब बड़ी आपत्ति आए और बहुत सारे लोगों की उसमें जान चली जाए, लेकिन एक ऐसी आपत्ति आएगी कि पूरी पृथ्वी नष्ट हो जाएगी, ये हम पूरे तरीके से दावे के साथ नहीं कह सकते। तो पहली ये बात हो गई नैसर्गिक आपत्ति की। दूसरा, अणु बम वगैरह जो हथियार वगैरह लोगों की मतलब हथियारों की संख्या बढ़ा रहे हैं हर एक देश, उसके बारे में अगर हम बात करें तो ये बात कहीं ना कहीं सच है कि आज मतलब एटम जो पावर है, एटॉमिक पावर, उसके पीछे आज मतलब दुनिया भाग रही है। अगर हम सऊदी अरेबिया की भी बात करें तो आज उसके पास एटम बम नहीं है, लेकिन वो एटम बम बना चा, बनाना चाहता है, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं अपने आप को मतलब सेव करने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरीके से चीज़ें हो रही है। तो ये मतलब ये जो मतलब हम बोलते हैं ना कि कहीं ना कहीं एटम बम कम होने चाहिए या फिर ख़त्म होने चाहिए, ऐसा नहीं हो रहा, उल्टे वो बढ़ ही जा रहे हैं। तो ये बात पूरी तरीके से सच है। लेकिन इसमें भी मुझे ये लगता है कि अगर कल कितना भी एटम बम की मतलब लड़ाई हुई, फिर भी पूरी पृथ्वी बहुत ही मतलब कम चांसेस है कि नष्ट हो जाए। बहुत लोग ये बोलेंगे कि मतलब मैं आपको सच बोलूँ तो रशिया ने एक ऐसा एटम बम बनाया है कि वो पूरी पृथ्वी को सात बार नष्ट कर पाएगा, मतलब इसमें उसकी इतनी ताकत है, आप सोचिए। तो ऐसी जब चीज़ें निकल कर आती है तो कुछ लोगों को ये लगता है कि अगर इतना बड़ा मतलब उनके पास एटम बम है तो उससे तो पूरी पृथ्वी नष्ट हो जाएगी, लेकिन ये पूरी तरीके से सच नहीं है। बहुत सारी मर्यादाएं हैं दोस्तों। हम कितनी भी बात करें, कोई कोई देश सोचेगा कि नहीं अभी मैं मतलब हार रहा हूँ तो मैं ऐसा करूँगा, ऐसे नहीं है। उनको पता है कि अगर वो हार भी गए तो बड़ी कुछ आपत्ति आने वाली नहीं है उन पर, कुछ इंस्ट्रक्शंस वगैरह लगेंगे बाद में, वो मतलब कम से कम कुछ आगे ठीक ठाक हो जाएंगी चीज़ें कुछ सालों के बाद। अगर हम बात करें दूसरे विश्व युद्ध में भी जर्मनी हार गया था, लेकिन उससे बड़ा कोई बदला उसका नुकसान हुआ ऐसा नहीं, उस वक्त कुछ बड़ा नुकसान हुआ होगा, बाद में धीरे धीरे सिविलाइजेशन आगे की ज़िंदगी के लिए उस तरीके से बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई और आज वो एक अच्छी कंट्री है रशिया, जर्मनी। तो इस तरीके से चीज़ें हैं, इसलिए मतलब कुछ डायरेक्टली कोई एटम बम डाल देगा ऐसी बात नहीं है। अगर हम नॉर्थ कोरिया की बात करें तो एक सन की तानाशाह जो होता है वो कहीं ना कहीं एटम बम का इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन इससे पूरा दुनिया ही एकदम एक झटके में नष्ट हो जाएगा। इसके जो चांस है ये पॉसिबल है दोस्तों, लेकिन इसके जो चांस है बहुत ही ज़्यादा कम है, तो इस पर भी हमें ध्यान नहीं देना। और तीसरी बात ये कहा जाता है कि सूरज का एक बार मतलब कहीं ना कहीं सूरज एक बार ख़त्म हो जाएगा, बाद में पृथ्वी ख़त्म हो जाएगी, तो इसमें कितनी सच्चाई है ये भी जो बात है दोस्तों वो भी पूरी तरीके से सच है। लेकिन इसके भी पीछे कारण ये है या फिर इसके पीछे एक सोल्यूशन ये है कि इसके लिए बहुत ज़्यादा साल बाकी है। मैं सच बोलूँ तो लाखों साल, मतलब आप सोचिए बहुत साल है उसको, उसके बारे में अभी सोचना मतलब मूर्खता होगी। और पृथ्वी भी एक दिन नष्ट ही हो जाएगी, क्योंकि हर एक चीज़ की कहीं ना कहीं वैलिडिटी होती है, वो चीज़ हमेशा ही वैसे नहीं रहने वाली, तो उसको भी लाखों साल है ऐसे कहा जाता है। जो एस्ट्रोनॉमी के मतलब जो अभ्यासक है, जो मतलब बड़े बड़े साइंटिस्ट है, तो उन्होंने भी कहा है कि ये एक दिन ज़रूर होगा, क्योंकि सूरज की रोशनी है या फिर सूरज की जो ऊर्जा है वो धीरे धीरे बढ़ रही है, जैसे धीरे धीरे वो बढ़ेगी और धीरे धीरे एकदम कम होती जाएगी और बाद में एकदम वो रोशनी में मतलब चमकेगा और बाद में तुरंत वो उसकी ऊर्जा खत्म हो जाएगी। एक दिन हमारे सूरज के साथ ऐसे होगा ज़रूर, लेकिन उसके लिए बहुत लाखों या फिर करोड़ों भी साल है ऐसा हम समझ सकते हैं। और ये कहा जाता है कि जितनी उसकी पूरी आयु है उसके बीच में मतलब ऐसे सच बोलूँ तो एक युवावस्था में फ़िलहाल है, मतलब किसी की ज़िंदगी अगर सौ साल की है तो अभी वो चालीस पचास साल में है, मतलब और भी आधी उसकी ज़िंदगी बाकी है, आधे मतलब लाखों करोड़ों साल उसके बाकी है, तो तब तक तो कुछ ज़्यादा मतलब चांसेस है कि कुछ भी ना हो। तो ये तरीके सारी चीज़ें हैं दोस्तों। इसलिए अगर आपको कोई बोले या फिर डराने की कोशिश करे कि सब कुछ नष्ट हो जाएगा, ये होगा वो होगा, ऐसे कुछ नहीं होने वाला। मैं सच बोलूँ ना तो भगवान जो है वो इन सारी चीज़ों पर हमें देखने की कोशिश नहीं करेंगे, वो यही सोचेंगे दुनिया नष्ट हो ना हो, इन सारी चीज़ों में हमें ध्यान नहीं देना। आप बस अपने जो कर्म है उसको देखने की कोशिश करना, जितना हो सके एक अच्छे इंसान बनने की कोशिश करना। इस दुनिया ये नष्ट हो जाए और हज़ारों साल के बाद भी अगर हमारा जन्म हो जाए तो उस जीवन में भी निस्वार्थ भावना से किसी की मदद करना, किसी के लिए अच्छा चाहना, किसी के लिए दिल से प्रार्थना करना, ऐसी जो बात है उसका ही वैल्यू होने वाली है। क्योंकि हज़ारों साल पहले भी ऐसी ही एक मतलब इंसानियत की मतलब एक बड़े बड़े जो मूल्य थे वो यही थे दोस्तों। इसलिए इन सारी चीज़ों में हमें अटकना नहीं है। जितना हो सके मैं एक अच्छा इंसान बनूं, और अगर हम बहुत ही अच्छे से अपने मतलब जीवन के उद्देश्यों का, आत्मा के सफ़र को पूरा करते तो ऐसी आत्मा को मोक्ष मिल जाएगा, बाद में उसका और पृथ्वी का कोई भी संबंध नहीं रहेगा, उसको बाद में आने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को लेकर हमें चिंता नहीं करना, एक अच्छा इंसान बन के हमें अपने जीवन में आगे बढ़ना होगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने किसी अपने को खोया है और अगर आप किसी जेन्युइन भरोसेमंद थेरेपिस्ट की तलाश कर रहे जो आपके अपनों के संदेश आपको दे सके, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। हम जितना हो सके आपको किसी अच्छे थेरेपिस्ट के बारे में बताने की कोशिश करेंगे जो आपको बहुत ही अच्छे से संदेश दे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।